Hello everyone, good morning to all of you. This is Divya. आप सभी का स्वागत है हमारे इस सेशन में। काफ़ी समय के बाद हम लोग क्लास ले रहे हैं। आज से हम लोग शुरू कर रहे हैं करंट अफेयर। यहाँ पर ये जो करंट अफेयर का सेशन है ये आपके सभी एग्जाम्स को कवर करेगा। फिर आप चाहे किसी भी नेशनल यानी कि भारत के किसी भी एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं या फिर आप अपने किसी स्टेट पीसीएस एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं, इन सभी एग्ज़ाम्स को कवर करेगा आज का सेशन। तो इसीलिए आप हमारे साथ कंटिन्यू रहिए और अगर आपको सेशन अच्छा लगता है तो लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा और अगर पहली बार जुड़ रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं आज के सेशन को। बहुत खास रहेगा, इसके अंदर हम लोग डिस्कस करने वाले हैं कल तक का जो भी करंट अफेयर बना है हमारे पास, उन सबको हम लोग यहाँ पे कवर करेंगे और साथ ही कवर करेंगे कुछ स्टैटिक जीके को भी, ताकि आपका साथ साथ में एक ही क्लास के अंदर बहुत कुछ आपका जो कॉम्बो है वो आपको देखने को मिलेगा और एक ही क्लास में आपकी बहुत अच्छे से तैयारी भी हो जाएगी। तो चलिए शुरू करते हैं एक बहुत ही अच्छे से कोट के साथ। हमारा जो कोट है वो रहेगा, असफलता एक चुनौती है, असफलता एक चुनौती है, इसे स्वीकारो, क्या कमी रह गई है देखो और सुधार करो। क्योंकि बहुत ज़रूरी है, हमें लगता है कि हम बार बार अनसक्सेस हो रहे हैं, हमें सफलता नहीं मिल रही है और हम किस्मत को दोष देते हैं। तो उसे दोष देने के बजाय अगर हम ये देखें कि क्या कमी रह गई है, आ, किस में हम सुधार कर सकते हैं, अगर ये चीज़ें कर लेंगे तो डेफिनेटली आप नज़दीक पहुंच जाएंगे अपनी सक्सेस के। ठीक है, तो छोटे छोटे से जो स्टेप्स होते हैं उन्हें उठाएं जो आपकी, जो आपको आपकी सक्सेस के और करीब लेकर जाएगी। ठीक है, तो चलिए हम शुरू करते हैं आज के सेशन को। यहाँ से पहला प्रश्न बन रहा है, प्रधानमंत्री मोदी ने किस राज्य में सिकल सेल एनीमिया उन्मूलन मिशन की शुरुआत करी है? जानेंगे सिकल सेल एनीमिया क्या होता है। देखिएगा, राइट आंसर है मध्य प्रदेश से इन्होंने शुरुआत करी है। अब यहाँ से इसके बारे में जान लेते हैं, क्योंकि हमने यहाँ पे एक मिशन तय किया है कि दो हज़ार सैंतालीस तक हम यहाँ से सिकल सेल एनीमिया को खत्म कर देंगे भारत से। तो इसी को लेकर ही कुछ छोटे छोटे से कदम उठाए गए हैं। वही देखो, जब गवर्नमेंट को भी किसी लक्ष्य को हासिल करना होता है तो उसके पहले वो छोटे छोटे से स्टेप्स उठाती है और यही होता है, अगर आपको बड़ी सफलता हासिल करनी है तो उसके लिए आपको छोटे छोटे कदम उठाने पड़ेंगे। देखिएगा, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने मध्य प्रदेश के शहडोल जिले के लालपुर गांव में राष्ट्रीय सिकल सेल एनीमिया उन्मूलन मिशन की शुरुआत कर दी है, क्योंकि हम चाहते हैं दो हज़ार सैंतालीस तक भारत से सिकल सेल एनीमिया का उन्मूलन हो जाए। ठीक है, और ये मिशन भारत के सत्रह राज्यों के दो सौ अठहत्तर जिलों में लागू किया जाएगा। आगे बात कर लेते हैं कौन कौन से राज्यों में, जैसे गुजरात, महाराष्ट्र, राजस्थान, मध्य प्रदेश, झारखंड, छत्तीसगढ़, पश्चिम बंगाल, उड़ीसा, तमिलनाडु, तेलंगाना, आंध्र प्रदेश, कर्नाटका, असम, उत्तर प्रदेश, केरल, बिहार और उत्तराखंड के अंदर, यानी कि जो हमने बताया कि सत्रह आपके स्टेट्स में लागू होगा, तो इन सभी में लागू किया जाएगा। ये मिशन प्रभावित आदिवासी क्षेत्रों में 0 से 40 वर्ष के आयु वर्ग के लगभग 7 करोड़ लोगों के लिए या उनमें एक अवेयरनेस को जगाने के लिए भी इसकी शुरुआत की गई है। अब जान लेते हैं कि सिकल सेल एनीमिया होता क्या है। देखिएगा, हमारे ब्लड के अंदर ना आरबीसी होती है जिनका साइज होता है नॉर्मल का ये वाला, जो आपकी बॉडी के अंदर आपके ऑक्सीजन को सर्कुलेट करती है आपके पूरे शरीर के अंदर। और अगर सिकल सेल एनीमिया हो जाता है तो उसमें आरबीसी की शेप होती है कुछ ऐसे चिप चपटे टाइप की, सिकल के जैसे, यानी कि हाशिए के जैसे। अगर ऐसी शेप होगी तो क्या होगा, इसका जीवन काल बहुत लंबा नहीं होता है। नॉर्मल में जीवन काल रहता है 120 दिन, ठीक है, परंतु इस कंडीशन में जीवन काल बहुत कम हो जाएगा, जल्दी से मरने लगेंगी और इस प्रकार से ये क्लॉट करने लगती है, यानी कि यहाँ से ब्लड का फ्लो अच्छे से नहीं हो पाता है, इसीलिए समय समय से फिर ब्लड को बदला जाता है। तो इसीलिए, ठीक है, और लोगों को अभी तक पता भी नहीं है, लोगों में अवेयरनेस करने के लिए भी इस मिशन की शुरुआत की गई है। और लक्ष्य क्या रखा है, 2047 तक का लक्ष्य यहाँ पर रखा गया है। नेक्स्ट देखिए, सैन्य मामलों के विभाग के अतिरिक्त सचिव कौन बने हैं? ऑप्शन है आपके पास अतुल आनंद, रोहित जावा, हसमुख आदिया या फिर स्वामीनाथन जानकी रमन। तो ध्यान रखिएगा कौन है सैन्य मामलों के विभाग के अतिरिक्त सचिव, तो ये बनाए गए हैं अतुल आनंद को, ठीक है। किनको बनाया गया है? अतुल आनंद। इनके बारे में भी हम लोग जान लेते हैं क्योंकि इनकी नियुक्ति भी अभी हाल ही में की गई है। अगर बात करेंगे यहाँ से रोहित जावा, तो हिंदुस्तान यूनिलीवर के एमडी और सीईओ बनाए गए हैं। हसमुख अदिया की बात करेंगे तो इनको गिफ्ट सिटी के नए चेयरमैन बनाया गया है और स्वामीनाथन जानकीरमन आरबीआई के नए डिप्टी गवर्नर बनाए गए हैं। डन। चलिए उसके अलावा बात करेंगे हमारे जो वाइस एडमिरल अतुल आनंद हैं, इनको एक अतिरिक्त विभाग ये सौंपा गया है, ठीक है। सैन्य मामलों के विभाग के अतिरिक्त सचिव के रूप में इनकी भूमिका ये ग्रहण करेंगे। किसका स्थान लेंगे? तो लेफ्टिनेंट जनरल अनिल पुरी का स्थान लेंगे। अक्सर एग्जाम के अंदर पूछ लिया जाता है। अब बात कर रहे हैं सेना से और नियुक्तियों से संबंधित, तो नियुक्तियों के बारे में पहले हम कुछ बातें जान लेते हैं। अभी हाल ही में कौन कौन से अपॉइंटमेंट्स यहाँ पर किए गए हैं। भारत के सॉलिसिटर जनरल तुषार मेहता का कार्यकाल तीन साल के लिए बढ़ा दिया गया। विश्व व्यापार संगठन में भारत की स्थायी प्रतिनिधि बजेंद्र नवनीत का कार्यकाल नौ साल के लिए, सॉरी नौ महीने के लिए बढ़ा दिया गया। गर्नॉट डॉल, डॉलनर जो है इनको ऑडी के नए सीईओ के रूप में नियुक्त किया गया है और आईपीएस ऑफिसर रवि सिन्हा ये रॉ के नए निदेशक बनाए गए हैं या नए चीफ बनाए गए हैं। इंपॉर्टेंट रहेंगे, अच्छे से आपको याद रखना है।
आगे देखिएगा, बात करते हैं सेना से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट करंट अफेयर, क्योंकि अभी हमने हाल ही में कुछ एक्सरसाइज करी हैं। आपने अपने एग्जाम में इस तरीके के प्रश्न जरूर देखे होंगे। रिसेंटली जो भी एक्सरसाइज की जाती है उनसे आपके एग्जाम में प्रश्न बहुत इंपॉर्टेंट बनते हैं। एक्स खान क्वेस्ट 2023 बहुपक्षीय संयुक्त अभ्यास मंगोलिया में आयोजित किया गया। भारतीय वायुसेना ने हाल ही में रण विजय अभ्यास को शुरू किया है। भारत के रक्षा मंत्रालय ने अमेरिका के प्रीडेटर यानी कि एम क्यू नाइन ये ड्रोन खरीदने के लिए समझौते को मंजूरी दे दी है। भारतीय नौसेना का चौथा युद्धपोत संशोधक इसको हमने हाल ही में लॉन्च किया है। भारत मालदीव का एक सैन्य अभ्यास हो रहा था जिसका नाम था एकुवेरिन, इंपॉर्टेंट रहेगा, ध्यान रखिएगा, उत्तराखंड में इसका आयोजन किया गया। नेक्स्ट देखो, नेक्स्ट यहाँ से प्रश्न बन रहा है, महाराष्ट्र के उप मुख्यमंत्री कौन बने हैं? हालांकि इससे पहले भी उप मुख्यमंत्री वहां पे हैं देवेंद्र फडणवीस, ठीक है, परंतु एक और यहाँ पे डिप्टी सीएम बनाए गए हैं, नाम है अजीत पवार। एनसीपी के नेता हैं अजीत पवार। मुख्यमंत्री कौन है? एकनाथ शिंदे। तो एकनाथ के शिंदे की सरकार में किसको बनाया गया है उप मुख्यमंत्री? तो अजीत पवार को बनाया गया है। अभी हाल ही में बहुत ज्यादा उलट पुलट देखने को मिला है हमें महाराष्ट्र की सरकार में, तो चलिए जानते हैं अभी क्या कुछ यहाँ पे खास रहा है। देखिए, एनसीपी के नेता अजीत पवार ने शिवसेना के एकनाथ शिंदे की सरकार में डिप्टी पद की शपथ ली है। देखो, एकनाथ शिंदे में शिवसेना भी है, एनसीपी भी है, मतलब पर्टिकुलर जो महाराष्ट्र की सरकार है, उसके अलावा बीजेपी, तीनों ही हैं, ठीक है। अजीत पवार पांचवीं बार डिप्टी सीएम बने हैं। पहली बार 2010 में पृथ्वीराज चव्हाण की सरकार में उप मुख्यमंत्री बने थे, ठीक है। और ध्यान रखिएगा, इन्हों इनके साथ साथ नौ और विधायकों ने भी यहाँ पे शपथ ग्रहण की है। यहाँ पे कुछ नौ विधायक हैं जिन्होंने यहाँ पे शपथ ग्रहण की है। एनसीपी की बात करते हैं, नेशनलिस्ट कांग्रेस पार्टी स्थापना 10 जून 1999 को की गई। संस्थापक कौन है? शरद पवार। और यहाँ पे चुनाव चिन्ह जो है वो है घड़ी, ठीक है। चलिए महाराष्ट्र के बारे में जान लेते हैं। तो ये है आपका पर्टिकुलर महाराष्ट्र, जो गुजरात, मध्य प्रदेश, तेलंगाना, छत्तीसगढ़, कर्नाटका, इनके साथ गोवा, सॉरी इनके साथ अपनी सीमा को शेयर करता है, ठीक है। यहाँ से गोवा को भी करेगा। अब यहाँ से ध्यान रखिएगा, राजधानी क्या है? मुंबई है। और अगर बात करेंगे, स्थापना होती है 1 मई 1960 में। राज्यपाल रमेश बैस, मुख्यमंत्री एकनाथ शिंदे, उप मुख्यमंत्री देवेंद्र फडणवीस और अजीत पवार, ठीक है। अगर विधानसभा परिषद की बात करते हैं, 78 सीट्स हैं, विधानसभा की 288, राज्यसभा की 19 और लोकसभा की 48। यहां से आपके लिए एक प्रश्न है, हमारे यहाँ पे कितने स्टेट हैं राज पूरे आपके इंडिया के अंदर जिनके अंदर विधान परिषद है, ठीक है। विधानसभा तो लगभग सब में है, आपको बताना है विधान परिषद किसके अंदर है, ये आपको आंसर करना है कमेंट सेक्शन के अंदर, ठीक है। चलिए आगे देखिएगा, महाराष्ट्र से कुछ करंट अफेयर बना है। वारकरी समुदाय ने महाराष्ट्र में पालकी पर्व मनाया है। महाराष्ट्र सरकार ने नमो शेतकारी महासमन ये योजना की शुरुआत करी है जो किसानों के लिए है। सचिन तेंदुलकर महाराष्ट्र में स्माइल ब्रांड एम्बेसडर बने हैं, ठीक है, सॉरी स्माइल एम्बेसडर बने हैं। महाराष्ट्र सरकार ने पदोन्नति में, यानी कि अगर आपको पदोन्नति चाहिए, एक प्रमोशन चाहिए, उसमें दिव्यांग कर्मचारियों के लिए चार प्रतिशत आरक्षण की घोषणा करी है। महाराष्ट्र के अहमदनगर का नाम बदलकर क्या किया है, अहिल्यानगर किया गया है, जो मोस्ट इंपॉर्टेंट रहेगा क्योंकि अभी हाल ही में बहुत सारे नाम बदले गए हैं, तो जो जो नाम बदला गया है वहां से प्रश्न जरूर बना है। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट प्रश्न बन रहा है। लुसाने डायमंड लीग 2023 को किसने जीता है? लुसाने डायमंड लीग अभी कुछ समय पहले दोहा डायमंड लीग हुई थी, ठीक है, तो यहाँ से राइट आंसर है आपका नीरज चोपड़ा। भाला फेंक या फिर जेवेलियन थ्रो के ये खिलाड़ी हैं नीरज चोपड़ा, और टोक्यो ओलंपिक में इन्होंने 2020 के अंदर गोल्ड मेडल जीता था और पहले ये भारतीय थे जिन्होंने भाला फेंक में गोल्ड मेडल जीता, ठीक है। और ध्यान रखिएगा लुसाने डायमंड जो है इसके अंदर जीतने वाले कौन है, तो नीरज चोपड़ा ही है। ये इस साल का इनका दूसरा डायमंड लीग है जो इन्होंने जीता है। चलिए बात कर लेते हैं इनके बारे में। Neeraj Chopra Lausanne diamond league 2023 में पहले स्थान पर रहे हैं क्योंकि इन्होंने गोल्ड मेडल जीता है। कितनी दूरी पे भाला फेंका था? लगभग सत्तासी पॉइंट छियासी छियासठ मीटर के सर्वश्रेष्ठ जेवेलिन थ्रो के साथ इन्होंने पहली रैंक यहाँ पर हासिल करी है। ये इस साल का इनका दूसरा गोल्ड मेडल है या दूसरी लीग जो इन्होंने जीती है। मई 2023 में दोहा डायमंड लीग में अट्ठासी पॉइंट सतासठ मीटर भाला फेंक कर स्वर्ण पदक जीता था। किसकी बात हो रही है? नीरज चोपड़ा की। यहाँ भी देखिएगा डायमंड लीग में इन्होंने जीता है वर्ल्ड चैंपियनशिप 2022 में, डायमंड लीग 2022, टोक्यो ओलंपिक में, एशियन चैंपियनशिप 2018, कॉमनवेल्थ गेम्स 2018 में, एशियन चैंपियनशिप 2017 और साउथ गेम्स 2016, इन सभी के अंदर इन्होंने गोल्ड मेडल, बस यहाँ पे ध्यान रखिएगा वर्ल्ड चैंपियनशिप के अंदर सिल्वर मेडल जीता है, ठीक है। और इनकी खास उम्र भी नहीं है, मतलब कम उम्र में इन्होंने बहुत मेहनत करी है और अपना बहुत नाम किया है, ठीक है, इवन पूरे देश का। स्विट्जरलैंड की बात करते हैं क्योंकि लुसाने स्विट्जरलैंड में है जहां पे इस लीग का आयोजन किया गया। और ध्यान रखिएगा टूरिस्ट एम्बेसडर भी बनाए गए हैं कौन? आ, आपके नीरज चोपड़ा स्विट्जरलैंड के। राजधानी की बात करते हैं, बर्न राष्ट्रपति हैं आपकी एलन बर्सेट, मुद्रा है स्विस फ्रैंक, ठीक है। और ऊर्जा संक्रमण सूचकांक में भारत सिक्सटीवें स्थान पे है और स्वीडन यहाँ पे शीर्ष स्थान पे है। यहाँ पे थोड़ा सा इसको ध्यान रख लीजिएगा। नीरज चोपड़ा जो हैं वो स्विट्जरलैंड के फ्रेंडशिप एम्बेसडर भी बनाए गए हैं, सॉरी टूरिस्ट नहीं, फ्रेंडशिप एम्बेसडर हैं स्विट्जरलैंड के। चलिए, तो ये है पूरा स्विट्जरलैंड का मैप। यहाँ पे है लुसाने, यहाँ पे ही इस पर्टिकुलर डायमंड लीग का आयोजन किया गया था। आगे देखिएगा स्पोर्ट्स करंट, करंट अफेयर की बात करें तो भी हाल ही में कुछ गेम्स हुए जिनके अंदर भारत की कुछ रैंकिंग थी या कि, किसी अनदर कंट्री ने कोई ना कोई आपका ये लीग जो है वो जीता है।
एशियन कबड्डी चैंपियनशिप 2023 का खिताब भारत ने जीता। महिला कबड्डी लीग जो पहली बार करवाई गई, जिसका आयोजन दुबई में किया गया, इसमें उमा कोलकाता ने ये जीत हासिल करी है। फीफा पुरुष फुटबॉल रैंकिंग में भारत सोवें स्थान पर पहुंच गया है। गोल्फर दीक्षा डागर ये गोल्फर हैं, इन्होंने चेक लेडीज ओपन के अंदर दूसरा अपना खिताब जीता है। क्रिस्टियानो रोनाल्डो ने 200 अंतर्राष्ट्रीय गेम्स जीतकर एक गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाया है और मैक्स वेरस्टेपन ने कैनेडियन ग्रैंड प्रिक्स जीता है। रेडबुल के खिलाड़ी हैं, तो ये अच्छे से ध्यान रखिएगा। आगे चलिएगा, सर्बानंद सोनोवाल ने कितने लाइट हाउस को पर्यटन स्थल के रूप में बदलने का अभियान शुरू किया है? तो राइट आंसर आपका रहेगा 75। अब क्या है लाइट हाउस? तो आपने देखा होगा समुद्र के किनारे पे हमारे कुछ लाइट हाउस होते हैं जो पर्टिकुलर जो भी शिप है, जहाज है, उनको डायरेक्शन देने का काम करते हैं। तो सर्बानंद सोनोवाल ने कहा है कि अभी हम इनको एज ए टूरिस्ट प्लेस में बदलने की इन्होंने घोषणा करी है ताकि लोग वहां पे जाएं और टूरिज्म को बढ़ावा मिले। तो शुरुआत कहाँ से कर रहे हैं? गुजरात से कर रहे हैं। केंद्रीय पतन पोत परिवहन और जलमार्ग मंत्री सर्बानंद सोनोवाल ने गुजरात के द्वारका से देश के 75 लाइट हाउस को पर्यटन स्थल में के रूप में बदलने का अभियान शुरू किया है। ठीक है, द्वारका, गोपनाथ और वेरावल में पहले तीन लाइट हाउस का शुभारंभ इन्होंने किया है। चलिए, तो लाइट हाउस क्या है? समुद्र तट है, द्वीप है, चट्टान, नदियों, झीलों के किनारे प्रमुख स्थानों पर कुछ इस प्रकार से लाइट हाउस बनाए जाते हैं जो किसी भी शिप को अगर कोई अपना रास्ता भटक रहा है या पर्टिकुलर कोई दूर से आ रहा है तो इसको एक डायरेक्शन देने का काम करते हैं कि यहाँ पे किनारा है तो आप यहाँ से आ जाइए। ठीक है, चलिए नेक्स्ट देखिएगा, भारत की राष्ट्रीय क्रिकेट टीम के मुख्य प्रायोजक कौन बने हैं? वीवो, रिलायंस, ओप्पो या फिर ड्रीम इलेवन। तो ये आपका सिक्स नंबर का प्रश्न है, यहाँ पे इसको आंसर करना है। यहाँ से देखिएगा जो हमारी क्रिकेट टीम है ना, पहले इसको स्पॉन्सर कौन कर रहा था? बायजू कर रहा था, बट अब कौन कर रहा है? ड्रीम इलेवन करेगा। ठीक है, मार्च के अंदर इसका जो कॉन्ट्रैक्ट है वो खत्म हो गया, अभी हाल ही में इसका कॉन्ट्रैक्ट खत्म हुआ है बायजू का, तो अब इसे कौन करेगा? और ध्यान रखिएगा वर्ल्ड कप होने वाला है, भारत के अंदर रहेगा। ठीक है, और अभी जो इसको स्पॉन्सर करने वाला है वो कौन है? ड्रीम इलेवन है। फैंटेसी गेमिंग कंपनी ड्रीम इलेवन ने भारतीय टीम के मुख्य प्रायोजक के रूप में बायजू की जगह ले ली है। मार्च में बायजू का जो एक कॉन्ट्रैक्ट था वो खत्म हो गया है, अब उसके बाद में ड्रीम इलेवन ने यहाँ पे कॉन्ट्रैक्ट हासिल कर लिया है। ठीक है, ड्रीम इलेवन तो एक भारतीय फैंटेसी स्पोर्ट्स कंपनी है, स्थापना 2008 में हर्ष जैन और भारत सॉरी भावित शेठ ने की थी। ठीक है, इसके अलावा लगभग इस, इसके 160 मिलियन एक्टिव यूजर हैं, ये भी थोड़ा सा ध्यान रख लीजिएगा। जैसे यहाँ पे आपको बायजू दिखाओ मिल रहा है ना, आने वाले टाइम में आपको यहाँ पे ड्रीम इलेवन देखने को मिलेगा। अब बात करते हैं बीसीसीआई, तो भारत में क्रिकेट की गवर्निंग बॉडी है, स्थापना 1928 में होती है और मुंबई महाराष्ट्र में इसका क्या है हेडक्वार्टर। रोजर बिनी इंपॉर्टेंट प्रश्न है, बीसीसीआई के अध्यक्ष हैं कौन? रोजर बिनी। और यहाँ पे सचिव जय शाह, अमित शाह के बेटे, उपाध्यक्ष राजीव शुक्ला और संयुक्त सचिव है देवजीत सैकिया। आप अगर अध्यक्ष का याद रखोगे इतना भी सफिशियंट यहाँ पे रहेगा।
आगे देखिएगा, housing development finance corporation limited का विलय किस बैंक में हो गया है? आपको बताना है HDFC bank, SBI, PNB और यूको। तो राइट आंसर आपका रहेगा एचडीएफसी बैंक। अब कौन सा है? Housing development finance corporation. इसको जब लिखोगे तब भी ये आपका एचडीएफसी करके ही आता है, बट ये क्या है? Housing development finance corporation. इसका विलय एचडीएफसी बैंक के अंदर हो गया है। प्रश्न पूछे जाने की संभावना है। 1 जुलाई से housing development finance corporation limited का अस्तित्व समाप्त हो गया और ध्यान रखिएगा इसका विलय हो गया है एचडीएफसी बैंक के अंदर, और ऐसा करके अब ये देश का सबसे बड़ा बैंक बन गया है। पहले कौन सा था? एसबीआई, बट ध्यान रखिएगा अब एसबीआई यहाँ पे नहीं है, अब सबसे बड़ा जो है अब वो बन गया है एचडीएफसी बैंक। सेकंड रैंक पे है आईसीआईसीआई, उसके बाद में आता है एसबीआई। एचडीएफसी बैंक स्थापना उन्नीस सौ चौरानवे और हेडक्वार्टर कहाँ पर है? मुंबई के अंदर है। इंपॉर्टेंट रहेगा, याद रखिएगा। आगे देखिएगा, महिला कैरेबियन प्रीमियर लीग के लिए अनुबंध करने वाली पहली महिला क्रिकेटर कौन बन गई हैं? तो राइट आंसर आपका रहेगा श्रेयंका पाटिल। ये एक ऐसी लड़की हैं जिन्होंने अभी तक कोई भी इंटरनेशनल गेम नहीं खेला है, बट इनको इंटरनेशनली क्या मिल गया है, एक यहाँ पे कॉन्ट्रैक्ट मिल गया है, ठीक है। तो यहाँ से ध्यान रखिएगा, ऐसी पहली बार कोई महिला बनी है जिनका नाम है श्रेयंका पाटिल। श्रेयंका पाटिल सीपीएल के लिए साइन अप करने वाली पहली खिलाड़ी बन गई हैं। ये ऐसी पहली खिलाड़ी है जिन्होंने अभी तक कोई भी अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट नहीं खेला है, बट यहाँ पर इनको पहले ही ये लीग मिल गई है, ठीक है। तो ये अच्छे से ध्यान रखिएगा। महिला कैरेबियन प्रीमियर लीग 31 अगस्त से 10 सितंबर तक आयोजित किया जाएगा, इतना भी आपको याद रखना है। आगे चलिएगा, वीर देवेंद्र सिंह का निधन हो गया है। किस राज्य के पूर्व डिप्टी स्पीकर थे? किस राज्य के पूर्व डिप्टी स्पीकर, यानी कि हमारे जो लोकसभा जैसे कि विधानसभा के अध्यक्ष होते हैं, ये क्या है, वहां के उपाध्यक्ष, ठीक है। तो राइट आंसर रहेगा पंजाब के उपाध्यक्ष थे जिनका हाल ही में निधन हो गया है, चंडीगढ़ में इनका निधन हो गया। बस इतनी सी बातें याद रखोगे तब भी चल जाएगा, ठीक है। दो हज़ार उन्नीस सौ अस्सी में कांग्रेस से ये टिकट पे पहली बार इन्होंने सत्ता में अपनी एंट्री करी थी। आगे देखिएगा, हाल ही में कुछ निधन हुए हैं, जैसे प्रकाश सिंह बादल पंजाब के पूर्व मुख्यमंत्री थे, तारक फतेह पाकिस्तानी कनेडियाई पत्रकार, केशव महिंद्रा क्योंकि बहुत ज्यादा ये सुर्खियों में रहते थे, आ, केशव महिंद्रा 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 के चेयरमैन, जलाबाला वैद्य प्रसिद्ध रंगमंच अभिनेत्री, उसके अलावा जगन्नाथ महतो झारखंड के शिक्षा मंत्री, सारा थॉमस ये हैं आपके मलयालम उपन्यासकार।
सलीम दुरानी की बात करते हैं, पूर्व क्रिकेटर गॉर्डन मूर, इंटेल के सह संस्थापक। प्रदीप सरकार की बात करेंगे, लेखक और निर्देशक थे। और सतीश कौशिक ये एक अभिनेता, अभी हाल ही में इनका निधन हुआ है। और अगर जो भी खास पर्सनैलिटी रखती हैं, मतलब कि जो फेमस पर्सनैलिटी रहेंगी, तो उनके निधन के भी प्रश्न पूछ लिए जाते हैं। आगे देखिए, आगे चलिएगा, पेन प्रिंटर पुरस्कार 2023 किसे प्रदान किया गया? तो ये भी हमारा एक लेखक या फिर साहित्य के क्षेत्र में दिया जाता है। तो माइकल रॉसेन को ये अवार्ड दिया गया, ये पुरस्कार दिया गया। नाम क्या है? पेन प्रिंटर पुरस्कार 2023। तो यहाँ पे देख लीजिएगा, ये है माइकल रॉसेन, तो इनको दिया गया है। ये ब्रिटिश बच्चों के लेखक और प्रदर्शक हैं, यानी कि बच्चों के लिए साहित्य लिखते हैं, इनको ये पुरस्कार दिया गया है। अगर बात कर ले अंतर्राष्ट्रीय हम बुकर पुरस्कार 2023 के बारे में, तो किसको दिया गया? जार्गो स्पोनिडिवो, सॉरी जॉर्गो स्पोडिनोव, इनको दिया गया है टाइम शेटलर के लिए। ठीक है, टाइम शेल्टर के लिए इंपॉर्टेंट रहेगा क्योंकि जो बुकर प्राइज है यहाँ से प्रश्न जरूर बनता है। अगर बात करते हैं अंबेडकर अवार्ड, ये दिया गया योगी आदित्यनाथ को। अगर फेमिना मिस इंडिया की बात करते हैं, नंदिनी गुप्ता कोटा राजस्थान से संबंध रखती हैं। और मार्कोनी प्राइज इनको मिला है प्रोफेसर हरि बालकृष्णन को ये अवार्ड दिया गया। ठीक है, चलिए जस्ट ए मिनट, यस आगे बढ़ते हैं हम लोग जल्दी से। नेक्स्ट देखिएगा, किस देश की सरकार ने पहली बार किसी फ्लाइंग कार को उड़ने की मंजूरी दे दी है? तो राइट आंसर रहेगा अमेरिका। अमेरिका ने यहाँ पे अपने यहाँ पे एक फ्लाइंग कार को उड़ने की मंजूरी दे दी है। ये वर्टिकल ऐसे क्या करेगी, टेक ऑफ करेगी और वर्टिकल ही लैंड करेगी। ठीक है, मतलब एक तरीके से अब आप देखोगे कि अब कारें उड़ेंगी। आलेफ एरोनॉटिक्स के द्वारा विकसित फ्लाइंग कार अमेरिकी सरकार से मंजूरी पाने वाली पहली उड़ने वाली कार बन गई है। लगभग ढाई करोड़ की इसकी कीमत है। ठीक है, वर्टिकल ही लैंड और वर्टिकल ही ये, सॉरी वर्टिकल ही टेक ऑफ करेगी और वर्टिकल ही लैंड करेगी। इस प्रकार की इसकी कुछ खासियत रहेगी। अब बात कर लेते हैं 2023 के कुछ अवार्ड्स के बारे में। दो तीन हमने देख लिए हैं, बाकी हम लोग देख लेते हैं, इंपॉर्टेंट रहेंगे। अंतर्राष्ट्रीय बुकर पुरस्कार 2023 जार्गो स्पॉडिनोव, ये भी हमने देखा, टाइम शेल्टर इनकी बुक है उसके लिए दिया गया। डॉक्टर अंबेडकर अवार्ड 2023 योगी आदित्यनाथ को दिया गया, इंपॉर्टेंट है। अंतर्राष्ट्रीय सांख्यिकी पुरस्कार सी आर राव को दिया गया। Femina Miss India Nandini Gupta Kota Rajasthan की है। महाराष्ट्र भूषण पुरस्कार डॉक्टर दत्तात्रेय नारायण को दिया गया। और order of the white eagle ये पोलैंड का सर्वोच्च नागरिक सम्मान है जो यूक्रेन के आ, यूक्रेन के राष्ट्रपति व्लादिमीर जेलेंस्की को दिया गया, ठीक है। और business leader of the decade award ये कुमार मंगलम बिरला को दिया गया। तो ये सारे अवार्ड्स बहुत अच्छे से ध्यान रखिएगा। तो उसके अलावा एक आपके लिए प्रश्न रहेगा, आज का प्रश्न है महाराष्ट्र के उप मुख्यमंत्री कौन बने हैं, इसका आपको आंसर करना है कमेंट सेक्शन के अंदर। कल हम लोग रिवीजन भी करेंगे, आज आपको जो भी क्वेश्चंस करवाए हैं उसका रिवीजन करेंगे हम लोग कल के सेशन में। अगर आप इसकी पीडीएफ चाहते हैं तो हमारे Telegram channel Divya Chandani ma'am, इसको आप लोग ज्वाइन कर लीजिएगा। यहाँ पर आपको इन क्लासेस की पीडीएफ अवेलेबल हो जाएगी। ये जो सेशन अब डेली रहने वाले हैं और कल से सेशंस आपको थोड़ा जल्दी मिलेंगे, तो आप इन सेशंस को जरूर ज्वाइन कीजिएगा। ये आपके आने वाले हर एग्जाम को कवर करेगा। कैसा लगा सेशन कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा, दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर करें, पसंद आता है तो लाइक कर दीजिएगा। चैनल पे पहली बार हमें देख रहे हैं और हमसे जुड़ना चाहते हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा। इसका आंसर देना है कमेंट सेक्शन के अंदर। मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में। Take care, bye bye.